अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको यूट्यूब चैनल English Literature पर वेलकम कहती हूँ। हम जो नोवेल डिस्कस करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर वो है Ice Candy Man, जिसको लिखने वाली हैं Bapsi Sidhwa। हम लोग इस नोवेल के अंदर, सॉरी इस लेक्चर के अंदर चैप्टर नंबर 12, 13 एंड 14 को डिस्कस करने वाले हैं। इससे प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने चैप्टर नंबर 11 तक अपनी समरी को कंप्लीट कर लिया था, in depth summary with critical analysis. तो अगर आपने वो in depth summary with critical analysis नहीं सुनी तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी पहले आप वो सुन लें, ताकि आपने जो नॉवल है उसके जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं, वो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएं, आपको किसी भी पॉइंट में कोई भी कन्फ्यूजन बाकी ना रहे। और जब वो अलग से सुन लेंगे सीक्वेंस के साथ तो ऑटोमेटिकली आपको इस नॉवल के ऊपर अच्छे से ग्रिप भी हो जाएगी। क्लियर? मैं जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके उन लेक्चर्स को अप्रोच कर सकते हैं। तो anyhow without wasting any single minute जो हमारे आज का लेक्चर हम करते हैं शुरू, चैप्टर 12, 13 एंड 14 को कवर करने वाले हम इस लेक्चर के अंदर। चैप्टर 12 में ऐसा होता है कि लेनी बताती है कि सैटरडे आफ्टरनून का टाइम पीरियड था, लेनी की कज़न उनको मिलने के लिए आए हुए थे, जिसमें मिसेस बैंकवाला भी थी जो कि उनके पेरेंट्स में है, मिसेस सिंह भी थी और इसके बाद एक स्कूल टीचर भी थी। मतलब ऐसे के घर में गैदरिंग हुई हुई थी। कहते सब अडल्ट जो थे, बड़े लोग आपस में बैठ के वेरांडा के अंदर बातें कर रहे थे और जो बच्चे बच्चे थे वो खेल रहे थे। अब खेलते खेलते ऐसा होता है कि जो बच्चे होते हैं, बच्चों में हमारे पास पप्पू है, आदि है, लेनी है, पीटर है, रोज़ी है, ये सब बच्चे हैं। तो ये सब जो खेल रहे होते हैं ना, तो खेलते खेलते लेनी के फादर के, मतलब जो लेनी का पेरेंट्स का बेडरूम होता है ना, वहाँ पे एक ब्लैक बॉक्स डिस्कवर करते हैं। वो बॉक्स एक कफन की तरह का होता है और उस बॉक्स को देख के जो बच्चे हैं वही सोचते हैं कि ये बॉक्स जो है ना, हो सकता है एक छोटा सा कफन हो, हो सकता है इसके अंदर एक थिन आदमी या फिर कोई एनिमल हो। वो बॉक्स लॉक्ड भी होता है और बहुत हैवी भी होता है। अभी बच्चे जो है ना इस मिस्ट्री को सोल्व नहीं कर पाते और बड़ा ही फ्राइटेंड फील करते हैं। और जो लेनी की मदर होती हैं वो इनसे पूछते हैं कि इस बॉक्स में क्या है, तो लेनी की मदर भी उस बॉक्स के अंदर क्या है बताती नहीं है, इनको रिफ्यूज़ कर देती है बताने से, क्योंकि वो जो बॉक्स है बेसिकली उनके लेनी के जो फादर है उनकी पोजेशन में होता है, ये उनका बॉक्स होता है। अब जब बच्चों को नहीं पता लगता तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे स्ट्राइक शुरू कर देते हैं, हंगर स्ट्राइक, ठीक है, भूखा रहना शुरू कर देते हैं। और इनके जो बच-, इनके जो पेरेंट्स होते हैं इनको फोर्सफुली खाना खिला रहे होते हैं, लेकिन ये हंगर स्ट्राइक कर रहे होते हैं। किसको फॉलो करते हुए? गांधी जी को फॉलो करते हुए, क्योंकि गांधी जी भी उस टाइम पे हंगर स्ट्राइक कर रहे थे। और वो हंगर स्ट्राइक में क्या था, वो हंगर स्ट्राइक बेसिकली इसलिए करते क्योंकि, अ, बिहार के अंदर बहुत से मुसलमानों को शहीद किया गया था और जो गांधी थे वो चाहते थे कि ऐसा एक्ट फर्दर ना हो, तो इसीलिए वो इस एक्ट से रोकने के लिए हंगर स्ट्राइक पे थे और बच्चे भी उनको फॉलो करते हुए हंगर स्ट्राइक पे थे। लेकिन जो बच्चों का ये फास्टिंग करना था, ये बेसिकली जो पेरेंट्स थे उनको पैनिक्ड कर रहा था, उनको परेशान कर रहा था।
अब बच्चे ये जो हंगर स्ट्राइक थे, बच्चे क्यों कर रहे थे? बेसिकली ये डर गए थे उस बॉक्स की बेस पे। तो एनी how stress और कॉन्फ्लिक्ट की बेस पे इन्होंने खाना छोड़ा था। जो लेनी की मदर थी, उन्होंने लेनी को और आदि को स्पून फीडिंग करवाना शुरू की। इलेक्ट्रिक आंट ने कज़न को और उसके बाद मिस्टर सिंह ने, मिसेस सिंह ने पीटर एंड रोज़ी को। और इसके बाद लेनी बताती कि वो जो ब्लैक बॉक्स था, वो डिसअपेयर हो जाता है। और फर्दर जो क्लोनल ब्रोचा होते हैं, जो डॉक्टर थे दिखाए गए स्टोरी के अंदर, वो भी इन बच्चों को कैल्शियम और ग्लूकोज देते हैं। फिर लेनी कहती है कि if they want to get Gandhi ji to eat the next time he fast they should send for Mucho and electric ant and mother and colonel Brocha. तो कहती है अगर गांधी जी भी फास्टिंग कर रहे हो और उनको खाना वगैरह खिलाने के लिए चा, चाहते हैं ना आप तो नेक्स्ट टाइम उनके पास इंडियन पर्सनस को भेज देना चाहिए। एनी how इसके बाद स्टोरी में बताया जाता है कि it has been a year ठीक है एक साल हो चुका हुआ है कि जो इमाम दीन थे वो पीर पिंडू विलेज में नहीं गए थे और इमाम दीन अब पीर पिंडू विलेज में जाने वाले थे। लेनी जो है वो राना के बारे में सोचती है कि जो एक बहुत पुअर पर्सन था और फर्दर लेनी ये सोचती है कि इमाम दिन अब ट्रिप के लिए जा रहे हैं मतलब पीर पिंडू विलेज जा रहे हैं तो लेनी इनको फोर्स करती है कि वो भी इनके साथ जाएगी। एनी how इमाम दिन एग्री हो जाते हैं। इमाम दिन लेनी को अपने साथ पीर पिंडू विलेज लेके जाते हैं तो वहाँ पे फेस्टिवल होता है। इमाम दिन उस फेस्टिवल पे लेनी को अपने साथ लेके जाते हैं और अपनी फैमिली को भी साथ लेके जाते हैं और ये सब मिल के वहाँ पे म्यूज़िक को एंजॉय करते हैं, फूड को एंजॉय करते हैं और कार्निवल राइड्स जो वहाँ पे हो रही होती हैं उनको एंजॉय करते हैं। और वहाँ पे एक राइड करते हुए लेनी नोट करती है कि वहाँ पे राना और कुछ लोगों का ग्रुप होता है, उनके दरमियान में एक अजीब सी टेंशन चल रही होती है। और राना खुद भी यहाँ पे बड़ी और चीज़ें नोट कर रहा होता है इस तरह फेस्टिवल पे। कहते हैं यहाँ पे बहुत से ऐसे फेसेस थे जो कि स्ट्रेंजर फेसेस थे, उनके जो फेसेस थे वो कोल्ड और हार्श थे और उनमें एक सिख बॉय था जो कि राना का दोस्त था, वो राना को इग्नोर कर रहा था। और जिस फेस्टिवल की बात की जा रही है बेसिकली बैसाखी का फेस्टिवल है। तो एनी how लेनी बताती है कि फिर हम लोग को दोस्त मोहम्मद जो कि राना के फादर थे वो हमें जगजीत सिंह के पास लेके जाते हैं। जगजीत सिंह बेसिकली ग्रांती हैं इस विलेज के। जो ग्रांती होते हैं ये अपने होली किताब पढ़ रहे होते हैं और उस टाइम पे दोस्त मोहम्मद यानी कि जो राना के फादर हैं वो पूछते हैं इनसे कि यहाँ पे जो विजिटर्स आए हैं जिन्होंने ब्लू टर्बन्स पहने अपने सर के ऊपर, जिनके बारे में राना कहा था कि स्ट्रेंज फेसेस थे, हार्श फेसेस थे, कोल्ड फेसेस थे, पूछता है ये लोग कौन है जिन्होंने अपने हाथों के अंदर सिक्स वर्ड्स भी पकड़ी हुई हैं। फिर आगे उनको जो जगजीत सिंह यानी कि जो ग्रांती है वो बताते हैं कि ये सब अकलिस हैं। अकलिस मतलब मैं आपको बताती हूँ, द इमॉर्टल, ठीक है। ये इमॉर्टल्स कौन है? बेसिकली एक सेक्ट है सिख का ही, ठीक है, जिनको बनाने वाला महाराजा रंजीत सिंह है। कहते हैं ये जो सेक्ट है इनको बनाने वाला कौन था? महाराजा जगजीत सिंह, जिसने सेंचुरी अर्लियर इनको बनाया था जब उसने पंजाब को कंकर्ड किया था, फतह किया था। और आगे से इनको बताते हैं कि यहाँ पे इसलिए आए हैं क्योंकि जगह जगह ये रूमर्स चल रही हैं कि सिख चाहते हैं कि जितने भी मुसलमान हैं पंजाब, ईस्ट पंजाब के अंदर, उनको यहाँ से दूर भेज दिया जाए। तो यानी कि हमारे पास यहाँ पे एक थ्रेट वाली कंडीशन क्रिएट कर दी गई है वो लोगों को दिखा के जिन्होंने सर पे ब्लैक ब्लू टर्बन्स पहने हुए थे, ठीक है, जिनके बारे में कहा गया कि अकलिस्ट थे, यानी कि द इमोर्टल्स, जिनको बनाने वाले, जिनको फॉर्म करने वाले महाराजा रंजीत सिंह थे अ सेंचुरी अर्लियर। और ये अब इसलिए है क्योंकि इनके बारे में कहा जा रहा है कि ज़्यादा जितने भी मुसलमान ईस्ट पंजाब में रह रहे हैं उनको यहाँ से निकाल दिया जाए, यहाँ से दूर भेज दिया जाए। और इसके बाद जो ग्रांती है वो कहते हैं इन ग्रुप को जो इनके पास गया है, यानी कि दोस्त मोहम्मद का ग्रुप, कहते हैं कि रात होने वाली है, रात होने से पहले पहले आप घर चले, क्योंकि कंडीशन जो है सूरत हाल बाहर अच्छी नहीं है। उसके बाद ये वापस चले जाते हैं और फिर ये रेडियो पे एक न्यूज़ सुनते हैं जिसमें कहा जाता है कि जो भी रूमर्स चल रही हैं मुस्लिम्स और हिंदू को लेके, आपने इन रूमर्स के ऊपर बिलीव नहीं करना और आप सब अपने अपने गांव में ही रहें, ठीक है, ऐसा कहा जाता है। लेकिन कुछ दिन बाद क्या होता है, कुछ दिनों बाद लेनी और इमामदीन लाहौर आ चुके होते हैं और जब ये घर आते हैं तो इनको एक खबर मिलती है, यानी कि लाहौर में आने के बाद, कि डिफरेंट विलेजेस के अंदर मुस्लिम्स के ऊपर अटैक किया जा रहा है। और ऑन द अदर हैंड क्या होता है, टू वीक्स लेटर एक ट्रक आता है, एक आर्मी ट्रक आता है जिसके अंदर एटलीस्ट फिफ्टीन पीपल होते हैं पीर पिंडो विलेज से, जिनको सेठी के होम में छोड़ दिया जाता है। और वो ट्रक कहता है कि और भी डिफरेंट ट्रक्स आएंगे जिनके अंदर वो लोग होंगे those Muslim who want to go Pakistan, जो कि पाकिस्तान जाना चाहते हैं। जो मुस्लिम लोग होते हैं वो बड़े कंफ्यूज होते हैं, वो अपने लैंड के बारे में पूछ रहे होते हैं, वो अपनी बिलोंगिंग्स के बारे में पूछ रहे होते हैं। और इन the end क्या होता है, only poor families who did not own land agreed to go, वही एग्री होते हैं पाकिस्तान जाने के लिए जिनके पास कोई भी लैंड नहीं होता। और फर्दर स्टोरी में ये भी बताया जाता है कि जो ट्रक लेके आते हैं आर्मी, वो ये कहते हैं कि ये वो विलेजर जिन्होंने कहा था कि पाकिस्तान बन गया है तो उनको उधर पाकिस्तान की तरफ ले जाया जाए, तो इनको इसीलिए ट्रक के अंदर बिठा के यहाँ पे ले जाया जा रहा है, जिस बेस पे जो मुस्लिम थे वो कंफ्यूज्ड हुए थे इनकी इन बातों पे। एनी how लेनी यहाँ पे ये भी रिमार्क देती है कि ये कहाँ जाएंगे, क्योंकि अभी तो पाकिस्तान नहीं बना था।
और कहती है कहाँ जाएंगे और how hard it is for people to abandon their land, their ancestors grave and their families. And that's all about chapter 12। हमने इस चैप्टर 12 के अंदर थ्रू आउट टेंशन देखी। टेंशन किस तरह की देखी है जी? पॉलिटिकल टेंशन देखी है, पर्सनल मिक्सेस विद पॉलिटिक्स देखी है। इसके अंदर हमने देखा कि first time aggressive face appear हुए हैं सिख्स के, ठीक है, और वो क्या चाहते हैं, वो मुसलमानों को अपनी लैंड से निकालना चाहते हैं। और ऑन द अदर हैंड ये एक्ट हो भी गया कि कुछ मुसलमानों को ट्रक के ऊपर बैठा के लेके जाएगा कि ये कहते हैं इनको पाकिस्तान भेजना है। जब सोल्जर से पूछा था कि अपनी बात की वजाहत करो तो वो कहता है हमें बस इतना ही कहने को कहा गया था, इसलिए हम इतना ही आपको बता सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद हमने देखा कि अब डिवीजन होने वाली है, पार्टीशन होने वाली है और वॉयलेंस जो है वो स्टार्ट हो चुकी हुई है। इवन के रेसिज्म भी हमने देखा, कब? जब बात की गई कि राना का एक सिख दोस्त है जो कि बहुत क्लोज दोस्त था उसका, अब वो भी राना को इग्नोर करें, यानी कि अब जो फ्रेंड फ्रेंडशिप है वो भी रिलीजन बेस पे, सेक्टेरियनिज्म की बेस पे क्या हो रही है, सेपरेट हो रही है, उसमें भी डिफरेंस आ रहा है, वो ख़त्म हो रही है। अब इसके बाद चैप्टर 11 में हम लोग और ट्रॉमा देखते हैं जी। होता क्या है, जो लेनी की गॉड मदर है वो बताती हैं लेनी को कि जो मिस्टर रोजर्स थे उनकी डेथ हो चुकी हुई है, उनको किसी ने मार दिया है और उनकी डेड बॉडी मिली है। मिस्टर रोजर कौन थे? आपको याद होगा कि लेनी के घर में पार्टी हो रही थी, तो जब लेनी और आदि टेबल के नीचे छुपे हुए थे तो वहाँ पे उस पार्टी के अंदर मिस्टर सिंह आए थे और दूसरे मिस्टर रोजर थे, वो मिस्टर रोजर हैं, ठीक है। अब उनको किसी ने मर्डर्ड कर दिया है, ठीक है। ये कौन थे? इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। और जब इस न्यूज़ के बारे में डिस्कशन कर रहे होते हैं, जब गॉड मदर लेनी को ये बताती हैं, तो उस टाइम पे स्लेव सिस्टर, जिनका नाम मिनी आंट भी कहा गया, ठीक है, मिनी आंटी, स्लेव सिस्टर कौन है? जो कि बेसिकली केयर टेकर हैं गॉड मदर की, उनके घर पे काम करती है, जिनको लेनी स्लेव सिस्टर भी कहती है और मिनी आंटी भी कहती है। तो एनी how जब मिनी आंटी यानी कि स्लेव सिस्टर ये न्यूज़ सुनती हैं कि जो रोजर था उसको मार दिया गया, उसका कत्ल हो गया, उसकी डेड बॉडी मिली है, तो ये सुन के आगे से बहुत एग्रेसिवली ये कहती हैं कि like all Englishmen he will go to hell for what he has done in the Punjab. The thought of him burning in hell makes Lennie cry. ठीक है, इतना देखें, इतना कितने जितने भी इंग्लिशमैन थे उन इंग्लिशमैन की तरह ये भी जहन्नुम में ही जाएगा, जहन्नुम की आग में जलेगा, क्योंकि इसने जो पंजाब के साथ किया ना, इसके साथ यही होना चाहिए। अब जब स्लेव सिस्टर ये बात करती हैं तो उस टाइम पे जो उसके हेल के अंदर जलने की जलने की एक सोच होती है वो लेनी को रोने पे मजबूर कर देती है। मतलब लेनी डर जाती है और सोचती है, पूछती है कि क्या वो आग में जल रहे होंगे। और लेनी के रोने की बेस पे, लेनी के डर जाने की बेस पे गॉड मदर और स्लेव सिस्टर इन दोनों की यहाँ पे फाइट शुरू हो जाती है। और यहाँ पे अगेन जो Bapsi Sidhwa है वो अपनी पारसी कम्युनिटी का थीम भी हाईलाइट करेंगी। कैसे? वो दुंगर वादी के बारे में बताएंगी। ये कौन सी वादी है? अब लेनी बेसिकली क्या कहेगी, लेनी कहेगी कि इसका मतलब क्या है कि जो इनकी डेड बॉडी थी उनको क्यों नहीं टावर ऑफ साइलेंस में फेंका गया, उनकी क्यों नहीं dead body tower of silence में रखी गई? अब टावर ऑफ साइलेंस बेसिकली इसको डूंगरवादी कहा गया है। तो आगे से गॉड मदर जो इसको करेक्ट करती हैं, कहती हैं कि वो टावर ऑफ साइलेंस इसको दुंग-, डूंगरवादी कहते हैं, और जो इंग्लिश मैन होते हैं वो अपनी डेड बॉडीज़ को एक बॉक्स के अंदर बंद कर देते होते हैं, जबकि जो हिंदू होते हैं वो अपनी डेड बॉडीज़ को जला देते होते हैं, जबकि जो मुस्लिम होते हैं वो डेड बॉडीज़ को ज़मीन के अंदर दफना देते होते हैं। ठीक है, ऐसा ही होता है ना। अब यहाँ पे जो गॉड मदर है वो क्या कहती हैं, कहती हैं कि जो पारसी कम्युनिटी है ना वो बताती है हम लोगों को कि उनके अंदर ऐसा होता है कि वो अपनी डेड बॉडीज़ को डूंगरवादी में फेंक देते हैं। वहाँ पे क्यों रखते हैं? फॉर वल्चर। वहाँ पे वल्चर्स आएंगे, एनिमल्स आएंगे, उनकी डेड बॉडी खा जाएंगे। क्यों? वो इसलिए कहती हैं कि ये लोग यानी कि जो पारसी कम्युनिटी के लोग होते हैं वो ये नहीं चाहते कि उनकी जो डेड बॉडी होती है वो ज़मीन के अंदर दफना के ज़मीन को गंदा किया जाए या फिर वहाँ पे आग लगा के धुआं धुआं करके पोल्यूशन फैलाई जाए। तो इसलिए कहते हैं जो बेस्ट सोल्यूशन है ना वो यही है कि उनको डूंगरवादी में रख दिया जाए जहाँ पे इनकी बॉडी को वल्चर्स आके खा जाएं। तो यहाँ पे जब हम लोगों को एक और पारसी कम्युनिटी के बारे में सीखने को मिलता है तो यहाँ पे भी पारसी कम्युनिटी का थीम हाईलाइट करी है Bapsi Sidhwa, क्योंकि उनका राइटिंग का पर्पस एक ये भी है कि वो अपनी सोसाइटी के बारे में बात करें, क्योंकि पारसी कम्युनिटी के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। एनी how इस न्यूज़ के बाद जो है लेनी बड़ी डिस्टर्ब और फैसिनेटेड फील करती है। On the other hand story में जब सीन शिफ्ट होता है दिखाया जाता है यूसुफ। यूसुफ जो बेसिकली हैंडी मैन था सेठी फैमिली का, उन सबको जितने भी घर के जो वर्कर स्टाफ था वो तंग करना शुरू कर देता है यूसुफ को। यूसुफ एक धोती पहनता है और सबके सब उसकी धोती को खींच रहे होते हैं, उसको तंग कर रहे होते हैं। इवन कि लेनी भी कहती मुझे इसके जो उसे धोती पहननी होती है ना वो ज़रा भी नहीं पसंद। लेनी भी उन बच्चों के साथ मिलकर उन यानी कि जो स्टाफ थे उनके साथ मिलकर इसकी धोती को खींचना शुरू कर देते हैं। सॉरी यहाँ पे करेक्शन कर लें, यूसुफ नहीं हरी था, ठीक है। हरी के साथ ये सीन होता है कि सब हरी को टीज कर रहे होते हैं। यूसुफ तो लेनी को अपने साथ लेके आ रहा होता है, जब वो गुजरता है तो लॉरेंस पार्क आता है, डिफरेंट प्लेसेस आती हैं और वहाँ पे वो देखते हैं कि एक पर्सन होता है वो खाना खा रहा होता है और जो पर्सन होता है वो ब्राह्मण से बिलोंग करता है, अपने आप को बड़ी ऊंची कास्ट का समझता है। और जब उसके खाने के ऊपर किसी निचली कास्ट का यानी कि लेनी और यूसुफ इनका साया पड़ जाता है तो ब्राह्मण अपना खाना फेंक देता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारे पास रेसिज्म और रिलीजन जो डिफरेंसेस है उसका थीम हाईलाइट किया गया है, ठीक है। क्लियर कर लीजिएगा, यूसुफ और लेनी थे जो आ रहे होते हैं और इनका जो साया होता है वो एक ब्राह्मण के खाने के ऊपर पड़ जाता है, ब्राह्मण अपना खाना फेंक देता है। और लेनी वहाँ पे कहती है now I know surely one man's religion is another man's poison, कि एक मज़हब का जो, एक इंसान का जो मज़हब है वो दूसरे के लिए क्या है, जहर है, ठीक है। ये सीन था यूसुफ के साथ। और टीजिंग का सीन जो मैंने आपको धोती का सीन बताया था वो बेसिकली हरी के साथ था कि जो लेनी और बाकी जो स्टाफ होता है वर्कर स्टाफ वो हरी को तंग कर रहा होता है। हरी बेसिकली इनके घर में एक गार्डनर है, ठीक है।
जो कि एक हिंदू है। और जब ये हरी को तंग कर रहे होते तो वहाँ पे आके इमाम दिन आता है और इमाम दिन आके हरी को रेस्क्यू करता है। ऑन द अदर हैंड वहाँ पे एक बंदे के चलने की आवाज़ आती है। वो जो बंदा चल रहा था तो आया की आंखें बड़ी खौफ से भर जाती हैं और जब वहाँ पे देखा जाता है लाइक क्लियरिटी होती है तो वो बंदा बेसिकली Ice Candy Man होता है। और साथ ही यहाँ पे चैप्टर थर्टीन एंड हो जाता है। चैप्टर थर्टीन जो है वो बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए सिग्निफिकेंस है क्योंकि आया का डरना और एंटर कौन हो रहा है Ice Candy Man foreshadow किया जा रहा है क्योंकि Ice Candy Man ही आया को लाइफ को डिस्ट्रॉय करने वाला है। हरी की धोती को खींचना ये भी फोर शेडोइंग कर रहा है, फ्यूचर में हरी के साथ ऐसा ही होगा, हरी को जो है ना एक्सप्लॉइट किया जाएगा और उसको मुस्लिम कम्युनिटी आकर एक्सप्लॉइट करेगी। ठीक है, अब चैप्टर फोर्टीन जब शुरू होता है तो उसमें देखते हैं आया और जो मैसूर और Ice Candy Man इनके इर्द गिर्द स्टोरी चल रही है। आया मैसूर यानी कि जो मसाजर है उसके साथ टाइम स्पेंड करना पसंद करती है। On the other hand Ice Candy Man जो है वो एक चीज़ लाइक नहीं करता। Ice Candy Man again and again degrade करने की कोशिश करता है मसाजर को, मैसूर को। और इवन के Ice Candy Man मैसूर के अगेंस्ट एक स्टेटमेंट देता है, कहता है with their cunning fingers talking taking liberties. ठीक है, तो कहते हैं ये जो मसाजर होते हैं ना बेसिकली करते हैं अपनी कनिंग फिंगर्स को यूज़ करते हुए लिबर्टीज़ लेने की कोशिश करते हैं। तो आया रियलाइज़ कर लेती है कि ये बेसिकली जल रहा है मैसूर से, और उसके बाद बड़ा हैरान भी होती है इसकी जेलेसी के जेलेसी के एक्सप्रेशन के बेस पे। और on the other hand Lenny Ice Candy Man से यहाँ पे क्वेश्चन पूछती है कि क्या आपकी और भी कोई वाइफ है। और जब लेनी क्वेश्चन करती है तो साथ ही उसको आया चुप करा देती है, लेकिन वहाँ पे Ice Candy Man उसको एक पॉप्सिकल दे देता है। ठीक है, और इसी के साथ जो है पॉप्सिकल देने के बाद ही हमारी स्टोरी जो है यहाँ पे चैप्टर थर्टी फोर्टीन भी एंड हो जाता है। तो चैप्टर फोर्टीन है उसके अंदर थीम ऑफ सेक्सुअलिटी को हाईलाइट किया गया है। फर्दर इसके अंदर जो थीम ऑफ जेलसी है उसको भी हाईलाइट किया गया है, थ्रेटनिंग को हाईलाइट किया गया है। और इसके अंदर जो Ice Candy Man है वो हम लोगों को एक डेंजरस पर्सनैलिटी के तौर पे भी नज़र आएगा, क्योंकि जब वो बात करेगा मसाजर के अगेंस्ट और उसके बाद जब वो अपने जेलसी को शो करेगा तो तब, ठीक है। तो I hope कि आपको ये जो नॉवल के चैप्टर नंबर थर्टीन, ट्वेल्व और थर्टीन और फोर्टीन है वो क्लियर हो चुके होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआ में खास याद रखिएगा। Thank you so much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।